हेलो एवरीवन, स्वागत है SBSV Academy के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा Antenna Array. आज के वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे Antenna arrays क्या होती हैं और उसके क्लासिफिकेशन के बारे में। और दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे microwave And radar engineering के प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर सभी वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा Antenna Array कि Antenna arrays क्या होती हैं। यह एक रेडिएटिंग सिस्टम होता है जिसमें कई सारे रेडिएटर्स एक दूसरे के निकट रखे होते हैं। दोस्तों, Antenna arrays क्या होती हैं? Antenna Array एक रेडिएटिंग सिस्टम होता है जिसमें कि बहुत सारे रेडिएटर्स एक दूसरे के निकट रखे होते हैं। दोस्तों, Antenna arrays में क्या होता है, जब हम बहुत सारे एंटीनाज को कंबाइन कर देते हैं तो हमें एक एरे प्राप्त हो जाती है जिसको कि हम Antenna Array कहते हैं। इस रेडिएटर्स के रेडिएशन पैटर्न एक दूसरे से इंटरेक्ट करके एक ऐसा रेडिएशन पैटर्न बनाते हैं जो कि व्यक्तिगत रेडिएशन पैटर्न का वेक्टर योग होता है। और दोस्तों, इसमें क्या होता है, जो रेडिएटर्स होते हैं उनके जो रेडिएशन पैटर्न होते हैं वो एक दूसरे से इंटरेक्ट करके एक ऐसा रेडिएशन पैटर्न बना देते हैं जो कि व्यक्तिगत रेडिएशन पैटर्न का वेक्टर सम होते हैं। दोस्तों, Antenna Array में क्या होता है, जिन एंटीनाज को कंबाइन किया जाता है उनमें से प्रत्येक Antenna एक फील्ड जनरेट करता है और इस जनरेटेड फील्ड का Antenna Array में वेक्टर सम कर दिया जाता है। तो दोस्तों, यही होता है Antenna Array. दोस्तों, अब हम देखेंगे Antenna Array के क्लासिफिकेशन में broad side array के बारे में कि broad side array क्या होती है। Broad side array में समान आकार के कई डायपोल एक सीधी लाइन में समान दूरी पर रखे जाते हैं। सभी डायपोल समान कला में एक ही स्रोत द्वारा फीड किए जाते हैं। दोस्तों, broad side array में क्या होता है, broad side array में समान आकार के कई डायपोल एक सीधी लाइन में सेम डिस्टेंस पर रखे जाते हैं और ये सभी डायपोल सेम फेज में एक ही सोर्स द्वारा फीड किए जाते हैं। और दोस्तों, जो ब्रॉड एरे होती हैं वो एरे के प्लेन के लंबवत स्ट्रॉन्गली डायरेक्शनल होती हैं, क्योंकि एरे के प्लेन के लंबवत दिशा में एरे के विभिन्न एलिमेंट की फील्ड एडप्ट हो जाती है। इसीलिए जो broad side array होती हैं वो एरे के प्लेन के लंबवत स्ट्रॉन्गली डायरेक्शनल होती हैं। और दोस्तों, इसमें क्या होता है, एरे की प्लेन में विभिन्न एलिमेंट की फील्ड एक दूसरे को कैंसिल करती है। इसमें क्या होता है, इसमें एरे की प्लेन में विभिन्न एलिमेंट की जो फील्ड होती है वह एक दूसरे को कैंसिल करती है। दोस्तों, जो एरे की प्लेन में विभिन्न एलिमेंट की जो फील्ड होती है वह एक दूसरे को इसलिए कैंसिल करती है क्योंकि Antenna के प्लेन पर कोई भी बिंदु सभी एलिमेंट से समान दूरी पर नहीं होता है, इसीलिए यह जो फील्ड होती है वह एक दूसरे को कैंसिल करती है। और दोस्तों, इसी कारण उस डायरेक्शन में जो रेडिएशन होता है वह ना के बराबर होता है। तो यह फिगर आपको broad side array तथा उसके रेडिएशन पैटर्न का फिगर दिखाया गया है। इसमें क्या होता है, ये हमारे डाइपोल होते हैं जो कि सेम आकार के सेम डिस्टेंस पर रखे होते हैं। जैसा कि दोस्तों आप फिगर में भी देख रहे हैं, ये हमारे जो डाइपोल होते हैं सेम आकार के सेम डिस्टेंस पर रखे होते हैं। और दोस्तों, यह broad side array का रेडिएशन पैटर्न दिखाया गया है।
दोस्तों जो Broad side array होता है उसका जो रेडिएशन पैटर्न होता है वह बाई डायरेक्शनल होता है। और दोस्तों इसमें क्या होता है, इस डायरेक्शन में जो रेडिएशन होता है वह मैक्सिमम होता है और इस डायरेक्शन में जो हमारा रेडिएशन है वह मिनिमम होता है, जैसा कि दोस्तों आपको फिगर में भी दिखाया गया है। तो अब हम देखेंगे End fire array के बारे में कि End fire array क्या होती है। End fire array में रेडिएटर की व्यवस्था Broad side array की भांति होती है, अर्थात समान आकार के कई डायपोल एक सीधी लाइन में समान दूरी पर रखे जाते हैं। दोस्तों End fire array में क्या होता है, जो रेडिएटर, इसमें जो रेडिएटर्स होते हैं उसकी व्यवस्था भी Broad side array की भांति होती है। इसमें भी कई समान आकार के डायपोल एक सीधी लाइन में समान दूरी पर रखे जाते हैं। इस एरे के प्रत्येक एलिमेंट की करंट का मान समान होता है, किंतु इन धाराओं के मध्य फेज डिफरेंस होता है। दोस्तों End fire array में क्या होता है, इसमें जो भी एलिमेंट होते हैं उनकी करंट का जो मान होता है वह तो सेम होता है, लेकिन उन करंट्स के मध्य फेज डिफरेंस होता है। लेकिन दोस्तों जो Broad side array होती हैं उसमें दोस्तों क्या होता है, उसमें करंट का मान सेम तथा सेम फेज में होता है। तो दोस्तों यही बेसिक डिफरेंस होता है Broad side array और End fire array में। दोस्तों यह फिगर आपको End fire array तथा उसके रेडिएशन पैटर्न का फिगर दिखाया गया है। इसमें क्या होता है दोस्तों, यह फीड लाइन होती है जहाँ से हम करंट फीड करते हैं और दोस्तों इसमें जो करंट के मध्य फेज डिफरेंस होता है वह 180 डिग्री लिया जाता है। और दोस्तों ये हमारे डाइपोल्स होते हैं जो कि सेम आकार के सेम दूरी पर रखे जाते हैं। और दोस्तों इन डाइपोल्स के बीच की दूरी जो होती है वह लेमडा बाई फोर होती है। लेकिन दोस्तों जो Broad side array होते हैं उनमें डाइपोल के बीच की जो दूरी होती है वह लेमडा बाई टू होती है। और दोस्तों यहाँ End fire array के रेडिएशन पैटर्न का फिगर दिखाया गया है जो कि यूनिडायरेक्शनल होता है। लेकिन दोस्तों जो Broad side array होती है उसका जो रेडिएशन पैटर्न होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें ये हमारा मैक्सिमम रेडिएशन होता है और ये हमारे मिनिमम रेडिएशंस होते हैं। तो दोस्तों यह हो गया End fire array तथा उसके रेडिएशन का फिगर। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अब हम देखेंगे broad side array and end fire array की मुख्य विशेषताओं के बारे में कि Broad side array और End fire array की क्या विशेषताएं होती है। तो दोस्तों इनकी क्या विशेषताएं होती है, यह लीनियर होती हैं। दोस्तों जो Broad side array और End fire array होती हैं वह लीनियर होती हैं, यह रेजोनेंट होती हैं और दोस्तों यह रेजोनेंट होती हैं। इनकी बैंडविड्थ नैरो होती है, अतः यह सिंगल फ्रिक्वेंसी ट्रांसमिशन हेतु सुटेबल होती हैं। दोस्तों जो Broad side array और End fire array होती हैं उनकी जो बैंडविड्थ होती है वह नैरो होती है, इसीलिए यह सिंगल फ्रिक्वेंसी ट्रांसमिशन के लिए सुटेबल होती हैं।
तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।